आज का ये वीडियो मैं Electrical Safety Department वालों के लिए बना रहा हूँ और मैं उनसे एक request करना चाहता हूँ कि आप लोग exam सही समय पे conduct करवाईए बहुत सारे candidate होते हैं वो परिशान हो जाते हैं कोई भी notification आप लोग नहीं देते हैं कि exam कब conduct होगा और आप लोगों तो पता ही है जित्ते भी candidate exam में participate करते हैं जित्ते भी बैठते हैं तो वो सारे लोग job करते होते हैं उनको कई सारी problem होती है और आपको ये भी पता है कि आप लोग exam मात्र भुपाल में ही करवाते हैं मेरे पास कई सारे कमेंट आते हैं वो बोलते हैं सर एक्जाम कब कंडक्ट होगा एक्जाम कब कंडक्ट होगा और मैं आप लोगों का मैं उनको नमबर दे देता हूं कि भाई आप इलेक्टरिकल सेटी डिपार्टमेंट मद्धप्रदेश में आप बात करिए लेकिन वहां से भी कोई फोन नहीं उठाता है ठीक अर फोन उठाता भी है तो आप लोगों को भी सही इन्फरमेशन नहीं होती है तो मैं आप लोगों से हाँढ जोड़के एक रेक्वेस्ट करना हूं कि कभी भी अगर आप फॉर्म भर्वाते हैं ओन्लाइन फौर्म आप लोग भर हो जाता है ठीक है कि जो भी रिजन हो फॉर्म रिजेक्ट करना तो उसको वो रिजन बताना जरूरी है क्योंकि जैसे अगर अगर नेक्स अगर अगर अप्लाई करें तो वो करेक्शन कर लें तो बस मैं आप लोग जहाँ जोड़ के एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं मद्ध प्रदेश इलेक्ट्रिकल सेफ्टी डिपार्टमेंट वाले अगर मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज अपडेट करिए आप लोग ठीक है जिससे केंड़िट परिशान नहीं हो और जित्ते भी केंड़िट अगर मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं और जिनने भी अब भी थक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब आप लोग कर लिए ताकि आपको एलेक्टर सुपरवाइदर और इलेक्ट्रिकल कॉंट्रेक्टर से रेलेटिव वीडियो मिलती रहें चलिए दोस्तों वीडियो एंड करते हैं फ्रेंड्स वीडियो एंड करने से पहले मेरी आप लोग से एक रिक्वेस्ट और है स्क्रीन पे जो प्लेलिस्ट की लिंक आपको देख रहे हैं इस वाले प्लेलिस्ट को आप ज़रूर चेक आउट करना इसमें मैंने सारे वीडियो डाल दी हैं इलेक्टरिकल सुपरवाइजर से रिलेटेड और फ्रेंड्स स्क्रीन को जो चैनल का आइकन दिख रहा है न इस आइकन को प्रेस करके आप यहीं से चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और फ्रेंड्स मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो ने तक लिए बाई बाई एंड टेक केर